दोस्तो बचपन से स्कूल की किताबों में पढ़ाय जा रहा है कि हिमालाई देश का मुकुठ है हम टीवी और सोचल मीडिया पर भी इसकी खूब सूर्ती देखते रहते हैं लेकिन क्या आपको पता है कि इसके उपर से उड़ा नहीं बरी जा सकती है दोस्तो आप चाहकर भी हिमालाई परवत के उपर से सफर नहीं कर सकते हैं जरसल हिमालाई के उपर से किसी भी यात्री विमान के लिए कोई रूट निर्दारित नहीं किया गया है लेकिन आशा क्यूँ? तो दोस्तो इसी के बारे में आज की वीडियो में हम बात करने वाले है तो दोस्तो वीडियो को आखीर तक जरूर रिखेगा चैनल को आख ने सब्सक्राब नहीं किया है तो प्लिस चैनल को सब्सक्राब भी कर लिजिए तो दोस्तो आईए जानते है कि हिमाले परवत के उपर से उडान क्यों नहीं बरी जाती है दोस्तो हिमाले का मौसम काफी खराब रहता है और यही सबसे बड़ी वज़ा है कि हिमाले के उपर से उडान नहीं बरी जा सकती है और जो हिमाले का मोसम है वो लगातार बदलता रहता है जो विमानों की उडान के लिए अनुकूल नहीं होता है और वही बदलता मोसम विमानों के लिए खतरनाक भी होता है यात्री विमान में लोगों के हिसाब से air pressure system शेट किया जाता है लेकिन हिमाले में हवा की असामने स्थिती में यात्रीयों को बारी नुक्सान पहुश सकता है दोस्तों इसके अलावा बात करें तो हिमाले की उठाई सचे बड़ा कारण है हिमाले की उचाई 23,000 फीट है वही हवाई जहाज औस तन 30-35,000 फीट तक उड़ान बरते है लेकिन हिमाले की उचाई विमानों के लिए खतरनाक साबित हो सकती है क्योंकि आपाज कालिन स्थीती के लिए विमान में 20-25 मिनिट तक का ही ओक्सिजन होता है और आपाज स्थीती में जहाज को 8-10,000 फीट तक उड़ान बरनी होती है ताकि लोगों को सास लेने में दिक्कत ना हो लेकिन हिमाले में 20-25 मिनिट के समय में 30-35,000 फीट से 8-10,000 फीट पर आना संबव नहीं है इसके अलावा एक और वज़ा है वो है नेविगेशन की सुविदा दोस्तों हिमाले की इलाको की एक और दिक्कत है कि वहाँ पर नेविगेशन की उचित सुविदा मौझूद नहीं है ऐसे में आपाज कालिस्तिती में वीमान एर कंट्रोल से संपर्क नहीं कर सकते है दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकोन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आगी भी आपको ऐसी जानकारी से बरी वीडियोज मिलती रहे तो दूस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ ऐसी ही नहीं जानकारी के साथ